सभी दर्शकों का PunjabKesari.Com में स्वागत है और मैं हूं आपके साथ खुशबू। आज 27 जुलाई 2024 दिन शनिवार है। आज के पंचांग के अनुसार आज विक्रम संवत 2081 के आषाढ़ कृष्ण पक्ष की Saptami Tithi है। आज रेवती नक्षत्र है और धृति योग है और साथ ही आज भवकरण है। आज चंद्रमा दोपहर 1 बजे तक मीन राशि में गोचर करेंगे, इसके बाद मेष राशि में प्रवेश होगा। यदि आप दोपहर से पहले किसी बिजनेस संबंधी यात्रा पर निकलते हैं तो उत्तर या पश्चिम दिशा की यात्रा बेहतर परिणाम देगी। दोपहर बाद में यात्रा पर आरंभ करना हो तो पूर्व या उत्तर दिशा की यात्रा आप कर सकते हैं। पंचांग के बाद अब बात करते हैं आज के वास्तु टिप्स की। वास्तु में सीढ़ियां राहु का प्रतीक होती हैं, इसीलिए यदि वह किसी शुभ देवता के स्थान पर बन जाए तो उस देवता विशेष के क्रोध का हमें शिकार होना पड़ता है। इसलिए सीढ़ियों को हमेशा भूखंड के दक्षिण या पश्चिम भाग में बनाना चाहिए। इसके अलावा सीढ़ियों के नीचे किचन या मंदिर जैसे निर्माण नहीं होने चाहिए। सीढ़ियों का घुमाव हमेशा घड़ी की सुइयों की तरह चलना चाहिए। अब बात करते हैं आज के राशिफल की। कौन सी राशि के लोगों के लिए आज का दिन शुभ है और कौन सी राशि वालों को आज विशेष सावधानी रखने की जरूरत है, चलिए इस पर नजर डालते हैं। मेष राशि वाले लोगों के लिए दाम्पत्य जीवन में कुछ कटुता रह सकती है। अपने स्वभाव में मृदुता बनाए रखें तो स्थिति आपके नियंत्रण में रहेगी। लोग स्वतः ही आपके सहायता के लिए आगे आएंगे। पीछे जो निवेश किए हैं उनमें आज कोई नुकसान हो सकता है, इसलिए बिजनेस में सावधानी रखें। वृषभ राशि वाले लोगों के लिए कोई कार्य अचानक उनके विरोध में हो जाए तो कोई आश्चर्य नहीं करना चाहिए। पारिवारिक तनाव की आशंका रहेगी। कार्यकुशलता में वृद्धि होगी। जीविका कार्य में कई तरह की समस्याएं उत्पन्न होने के बावजूद आगे समय आपके पक्ष का बना रहेगा। मिथुन राशि वाले लोगों के लिए आर्थिक स्थिति में सुधार होने की संभावना बनेगी। हालांकि समस्याएं अनेक हैं, लेकिन अकस्मात कहीं से धन की आमद होने की संभावना है, इसीलिए चिंता ना करें और अपने काम में जुट जाएं। समाधान के रास्ते जरूर निकलेंगे। मनी सर्कुलेशन भी आज अच्छा रहेगा। कर्क राशि वाले लोगों के लिए रुके हुए कार्य के बनने की संभावना बनी रहेगी। परिवार में सुख शांति का वातावरण बनेगा। भाग्य का साथ रहेगा, लेकिन प्रेम प्रसंग में सफलता संदिग्ध है। मित्रों और रिश्तेदारों से सहयोग की अपेक्षा ना रखें। किसी बुरे समाचार की प्राप्ति से मानसिक परेशानी होगी। सिंह राशि वाले लोगों के लिए व्यापार में सफलता का योग है। नौकरी पेशा लोगों के रिपोर्ट कार्ड में सुधार होगा। कार्यकुशलता में वृद्धि होगी। जीविका कार्य में परेशानियों से निजात मिल सकेगा। परिवार में सामंजस्य रखने में परेशानी होगी, जिससे पारिवारिक तनाव की आशंका रहेगी। कन्या राशि वाले लोगों के लिए लंबी यात्राओं को टालना उचित रहेगा, क्योंकि यात्रा में कष्ट और दुर्घटना की आशंका बनी रहेगी। हालांकि व्यापार नौकरी में उन्नति के योग है। दाम्पत्य जीवन में मधुरता का संचार होगा। गंभीर तनाव के बाद भी स्वयं को प्रभावशाली रख पाने में सफल हो पाएंगे।
तुला राशि वाले लोगों के लिए वातावरण दूषित है, लेकिन आप स्वयं को नियंत्रण में लेने की आशा रख सकते हैं। चोट मोच का भय बना रहेगा, इसलिए सावधानी रखी जानी बहुत ज़रूरी है। आध्यात्मिक विषयों में कुछ रुचि और उसमें मन रखने में शांति मिलने की संभावना है। पर्यटन की योजना भी आज बन सकती है। वृश्चिक राशि वाले लोगों के लिए आज अचल संपत्ति की खरीद फरोख्त पर चर्चा हो सकती है। मनोवांछित सफलता का दिन है। कहीं पर्यटन या धार्मिक स्थान पर जाने की योजना बन सकती है। हालांकि खर्च की अधिकता परेशान कर सकती है। हालांकि आज की तुलना में कल का दिन भी ज्यादा अच्छा रह सकता है। धनु राशि वाले लोगों के लिए यात्रा योग है, जिसमें आपको लाभ की स्थिति बन पाएगी। पारिवारिक जीवन में गतिरोध दूर होने से हर्षोल्लास का वातावरण बन सकता है। व्यापार में कुछ सीमा तक सफलता और बाकी लक्ष्य प्राप्ति की कोशिशों के कामयाब होने की संभावना दिखाई देती है। मकर राशि वाले लोगों के लिए कोई कार्य अचानक उनके पक्ष में हो जाए तो कोई आश्चर्य नहीं करना चाहिए, क्योंकि गोचर के ग्रह आपके पक्ष के हैं। घर से निकलते ही कुछ कदम पूर्व दिशा की तरफ चले। जीविका कार्य या बिजनेस के वातावरण में कुछ सुधार होगा, जिससे मन प्रसन्न रहेगा। kumb राशि वाले लोगों के लिए बाधाओं का समाधान होने की संभावनाएं दिखाई देती है। आर्थिक स्थिति में चमत्कारी सफलता मिल सकती है। कार्यकर्ता महिलाओं को भी लाभ हो सकता है। आत्मविश्वास में बढ़ोतरी से प्रसन्नता होगी। यदि बिजनेस संबंधी यात्रा करते हैं तो उसमें लाभ की संभावना बनी रहेगी। मीन राशि वाले लोगों के लिए समस्याएं अनेक हैं, लेकिन उनके समाधान के रास्ते आज नहीं तो कल मिल जाएंगे। मानसिक कलेश होगा। मिश्रित फलप्रद दिन है। विचारों में शीघ्र परिवर्तन, लेखन कार्य या सृजनात्मक कृतियों की रचना करने के लिए दिन अच्छा है। बड़ों का आशीर्वाद प्राप्त करें। आज के राशिफल में बस इतना ही। अगर आपके मन में आज के राशिफल को लेकर कोई भी सवाल जवाब है तो कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं और ऐसी ही जानकारी के लिए बने रहें PunjabKesari.Com के साथ।